गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं फ्रेश वाटर फिश कल्चर पेपर 2 का चैप्टर नमबर 10 क्राफ्ट एंड गियर यह जो चैप्टर है यह लास्ट चैप्टर है हमारा चैप्टर नमबर 10 इस चैप्टर में हम लोग क्राफ्ट एंड गियर के बारे भी पढ़ेंगे सबसे पहले हम यह जानते हैं कि क्राफ्ट और गियर होते क्या है जब हम लोग फिश हम लोग हर्वेस्ट करते हैं हर्वेस्ट मिन्स जब फिश कैच करते हैं तब catching के लिए जो चीजे इस्तिमाल होती है उसे हम कहते है craft and gear जैसे boards वगेरे हो गई अलग-अलग प्रकार की mechanical board होती है और simple वाली जो board होती है ये सब किस में आएंगा craft में आएंगा and gear, gears में कहाएंगे nets आएंगे, harpoons आएंगे, अलग-अलग प्रकार के जो traps होते हैं वो सब आएंगे तो हम इस chapter में इन दोनों craft and gear के बारे में पढ़ने वाले हैं तो start करते हैं students, chapter number 10, craft and gear Type of craft and gears First topic है हमारा types of craft and gears Craft and gears are the tools or instruments which are used by the fishermen since ages to harvest fish Craft and gears क्या है? Tools है और उसे instrument भी कह सकते हैं Fishery की instruments है जो कि किसके लिए use होती है? Fish harvest करने के लिए by fishermen तो fishermen इनका use करके fish को catch करते हैं, harvest करते हैं They are in the form of boats and net Craft and gear किसके form में होते हैं? Boats and net इनी को ही हम क्या कहते हैं? Craft and gear कहते है The method of fishing and types of craft and gear used for fishing are depend upon place of fishing, type of fish to be caught, nature of river, manpower and capital available तो यह method जो है हम लोग अलग अलग प्रकार की बहुत जादा varieties है इसमें तो अलग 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 प्रकार की इसमें fishing के methods दिये गए है, types दिये गए है जिसको जो कि हम लोग craft और gear जो हम लोग use करते हैं वो किसके उपर? यूज करना उनका fishing के उपर, means place कैसी है fishing की, area कैसा है, कहाँ पर हम लोग fishing कर रहे है, catch कर रहे है type of fish to be catch, means कौन से type की fish हम catch कर रहे है, means बड़ी fish है, छोटी मचलिया है, उनके उपर भी depend है कि हम किस तरीके के gears use करे, किस तरीके के craft use करे, nature of river, river nature, manpower हमारे पास कितना है अगर manpower हमारे पास अच्छे से है, तो हम लोग क्या कर सकते है, बड़ी nets का use कर सकते है वहापे, बट अगर जगा वहापे, place अगर छोटी है, pond छोटा है, तो वहापे हम बड़े gears नहीं use करते हैं, तो ये सब चीजों को ध्यान में रखते हुए, हम लोग craft और gears का use करते हैं और capital available means, कितना हमारे पास capital पैसा है, तो उस पे भी ये सब depend करता है, कि हम gears और craft किस तरीके से use करते हैं, अगर हमारे पास अच्छे से पैसा है, तो हम लोग अच्छे महेंगे craft और अच्छे craft और gear use कर सकते हैं, इन fishing operation, different term are used such as fishery unit, fishing, तो fishery operation के लिए अलग-अलग terms use की जाती है, जैसे की fishery unit भी कहा जाता है, उसके बाद fishing cycle, ठीके fishing cycle में क्यों कहा जाता है, क्योंकि हम लोग सबसे पहले उसमें seed डालते हैं, फिर उनको हम लोग अच्छे से पालन करते हैं, उस fish seed का, फिर बढ़ा करते ह उसको harvest करते हैं, फिर से जब हम लोग harvesting के बाद, फिर से उसमें seeds डालते हैं, उन fish को फिर बढ़ा करते हैं, तो यह क्या होती है, एक process चलती रहती है, तो इसलिए इसे हम लोग क्या कहते है, fishing cycle भी कह सकते हैं, etc. Fishing gear, vessel, auxiliary equipment and fishermen constitutes a fishing unit, तो fishing unit किस से बना होता है, fishing gear, vessel, auxiliary equipment, means जो भी equipment हमें fishing के लिए लग रहे हैं, वो सब equipment इसमें आ जाते हैं, and fishermen, इन सब को मिला के क्या बनता है, एक fishery unit बनता है, size of unit is depend upon distance of fishing ground from shore, तो fishing unit का size किस पे depend है, कि shore से fishing ground कितना दूर है, ठीक है, जादा दूर रहेंगा, तो हमको जादा वहाँ पे manpower लगेंगा, जादा equipment लगेंगे, तो यह क्या हो गया, size of unit, तो size of unit depend करता है, distance of fishing ground from shore, handling and disposable of catch and geographical factors at the time of fishing, और इस पे भी depend करता है, handling और disposal कैसे हो रहा है, जो हम लोग fish catch कर रहे हैं, और geographical factors वहाँ पे कैसे है, at the time of fishing, fishing cycle is an entire fishing period from launching of fishing gear and again a launching after a gap, means fishing cycle, जब हम लोग fish catch करते हैं, उसके बाद हम कुछ दिन के बाद और fish catch करते हैं, means फिर से हम लोग gears use करके fish को catch करते हैं, तो fishing cycle हम इसे कहते हैं, तो यह क्या होता है, fishing cycle हम कब से कहते हैं, from period from launching of fish, launching of fish gear and again launching of after a gap, means फिर से हम लोग fish gear कब use कर रहे हैं, पहले हमने fish gear का use करके fish catch की, उसके बाद कुछ time के बाद हम लोग gap के बाद फिर से वो gear use करते, तो इसे क्या कहते हैं, fishing cycle कहते हैं, number of fishing cycle per day depends upon density of fish, fishing method and geographical factor at the time of fishing, तो number of fishing cycle, अगर बहुत जादा density में हमारे पास fish है, means कोई area है, pond area है, वहाँ पे fish की population बहुत जादा है, तो वहाँ पे क्या करना पड़ेंगा हमें, समय समय के बाद हमको catching करनी पड़ेंगी, fish catch करनी पड़ेंगी, तो यह किस पे dependent density of fish, कितनी बार हम लोग उस gear का use कर रहे और कितनी बार हम लोग fish catch कर रहे है, तो यह fishing density पे dependent होता है, और fishing method हम कौन सी apply कर रहे है, ठीक है, ऐसी fishing method है, अगर जिसमें एक time पे बहुत कम मचलिया हम लोग harvest कर पाते हैं, तो हमें वो बार-बार दोरानी पड़ती है, बट अगर हम लोग बड़ी nets का use कर रहे हैं, तो क्या होता है, एक समय पे ही हमें बहुत सारी fishish harvest कर पाते हैं, तो यह भी method पे भी यह depend होता है, और geographical factors वहाँ पे कैसे हैं, इस पर भी depend होता है, फर्स देखो अभी fishing gear, fishing gear includes different type of nets, trap and hooks, which are used to catch fish, means fish gears, अभी हम लोग gears के बारे में पढ़ रहे हैं, अभी इसमें कहाएंगा सब nets, trap, hooks, तो यह सब जो भी fish catching के लिए हम लोग use करते हैं, यह सब gears में आएंगा, तो fishing gear इसे कहते हैं, जिसमें fishing gear includes different type of nets, fishing gear में क्या क्या include है, अलग-अलग type के nets, हमने nets के बारे में पढ़ा है, miscellaneous nets होती है, और active nets होती है, passive nets होती है, यह हमने first chapter में पढ़ा है हमारे, तो अलग-अलग type के nets इसमें आ जाती है, traps आते हैं, ठीके fish को पकड़ने के लिए हम लोग-अलग trap लगा के रखते हैं, जिसमें fish हम लोग catch कर सकते हैं, hooks आते हैं, तो hooks हम लोग कभ यूज़ करते हैं, जब हम एक single man अगर fishing कर रहा है, तब उस time पर hooks का use करके fishing की जाती है, which are used to catch fish, तो जो भी हम लोग fish को catch करने के लिए यूज़ करते हैं, उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, gear कहते हैं, type of method, net traps hooks used for fishing is depend upon local condition such as density of fish, area of fishing, fishing, geographical condition etc, तो type of method जो है, net, strap, hooks, इसका use किस पर depend है, local conditions, density of fish, fish वहाँ पर कैसे present है, और area of fishing और geographical conditions वहाँ पर कैसी है, तो इन सब पर depend हम लोग एक किसी method को वहाँ पर apply करते हैं, common fishing methods are gears used for fishing are described as follow, common fishing method के जो gears है, ठीक है, वो यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं, सबसे पहला है, hand picking method, hand picking method, simplest and traditional method of fishing, hand picking method जो है, उसे क्या कहा गया है, simplest and traditional method of fishing, fishing, fish are caught by hand in shallow water, तो जहाँ पर shallow water होता है, बहुत ज़्यादा deep नहीं होता, वहाँ पर fish को by hand catch किया जाता है, तो यह बहुत पहले use किया जाता था method, when water flow through a narrow channel, जब water किसी narrow channel से पास होता है, तो fishish, mollusk, pearl oyster and murals are also caused by this method, तो इस method से अलग-अलग जो fishish है, mollusk है, pearl oyster है, mural fish है, ऐसे fishish को catch किया जाता है, hand picking method से, तो इसके बाद है wounding gear, wounding gear, it is a traditional method of fishing by hunting, तो यहाँ इसमें क्या होता है, शिकार के जैसे, यहाँ पर यह traditional method है, जिसमें fish का शिकार किया जाता है, तो इसमें weapons का use किया जाता है, weapons like spear, harpoon, lance and refurls are, rifles are used to kill fishish, तो weapons में कौन से कौन से weapons है, spear, harpoon, lance and rifles are used to kill fishish, तो यह देखी, यहाँ पर दिये है, spear, इस तरीके का यह भाला जो हम कहते है, यह है spear, उसके बाद यह है harpoon और यह rake, तो इन सब के बारे में हम लोग अभी पढ़ने वाले हैं, spear or notch is used to hunt larger fishish, when they are concentrated in small area, तो जो यह spear होता है, भाला, इसे हिंदी में भाला कहते हैं, जिससे बड़ी fishish का शिकार किया जाता है, और यह cup किया जाता है, जब fishishish किसी छोटे area में concentrate होती है, उस time पे इसका use करके fish catching की जाती है, इट consist of a split of bamboo shaft of size 1.50 to 2 meter in length, और यह कैसे बना हुआ होता है, इसमें एक bamboo shaft लगा होता है, इस तरीके का यह bamboo से बना हुआ होता है, और उसका size कितना होता है, 1.50 to 2 meter in length, to which a conical iron pointed is fitted, और इसके आगे में क्या लगा होता है, एक iron का conical pointed चीज यहाँ पे लगी हुई होती है, it is thrown at a large fish, और it is to use to cause fishes through holes in the ice, और rest in stream, तो यह cup use किया जाता है, जब कोई बड़ी मचली catch करनी होती है, तब इसे fake कर उस fish पे निशाना लगाया जाता है, और fish catch की जाती है, और जहाँ पे ice जादा होती है, ऐसे places होती है, थंडी जगा पे, तो ice में holes के अंदर जब fishes होती है, तो उसको spear से catch किया जाता है, हार्पून और एक काट्या has a shaft of 3 meter long, a barbed iron point is attached to one end of the shaft, तो एक काट्या और हार्पून इस तरीके का होता है, यह है एक काट्या हार्पून, यहाँ पे एक bamboo की stick होती है, और उसको iron का एक pointed इस तरीके से plate लगी होती है, जो कि pointed होती है, यह देखिए यह हार्पून, यह है हार्पून, एक काट्या, तो इसका 3 मीटर लॉंग का एक shaft होता है, और उस पे iron point लगाया जाता है, रेक कंसिस्ट आफ लॉंग हैंडल, विथा लॉंग थीन ब्लेड, इस अटेच्च तो बोथ दे एंड, इस लुक्स लाइक डबल ब्लेड ओर, रेक कैसे होता है, इस तरह का होता है रेक, देखो इस तरह का, यह है रेक, तो रेक कंसिस्ट आफ लॉंग हैंडल, जो कि किस से बना होता है, एक लॉंग हैंडल होता है, विथ लॉंग थीन ब्लेड, इस अटेच्ट टू बोद देंड, तो दोनों एंड पर यहां पर, ब्लेड लगी होई होती है, इट लॉक्स लाइक डबल ब्लेड ओर, तो जो बोड चलाते वक्ट, जो ओर होता है हमारे पास, उसके जैसे यह दिखता है, तो बेड मीन्स क्या होता है, मीन्स हम उसको चारा देते हैं, फीश को तो वो उसके तरफ अट्रैक्ट होती है तो यह आर्टिफिशल भी हो सकता है या फिर रियल भी हो सकता है जैसे कौक रोच हो गया और स्नेल वगरे हो गया तो इन सबका को as a bait हम लोग यूज करते है तो फीश को वो अट्रैक्ट करता है अपनी तरफ और फीश हमारे जाल में फर्स जाती है, तो हुक्स और लाइन गियर फिशिंग इस वेरी ओल्ड मेथड यह बहुत ही ओल्ड मेथड है और फिशिंग बेस्ट ऑन दे प्रिंसिपर और किस पर बेस्ट है, दे फिश इस अट्रेक्ट बाइ ओफरिंग और और आटिफिशल बेट, मिन्स हम लोग उनको ओफर करते हैं बेट, जिसकी तरफ वो फिश अट्रेक्ट होती है और फिर हम उसे कैच कर पाते हैं, आफ्टर इटिंग बेट, फिश इस अनेबल तो रिमूव दा फिक्स्ट हुक फ्रॉम दी ओरल कैविटी, तो जैसे ही फिश वो बेट को खा लेती है, उसके बाद को लिफ्ट कर लेता है, वाटर से बाहर मिकाल लेता है, हुक्स में भी ओ थॉन और मेटल हुक अफ वेरियस साइज और शेप, हुक्स बंबू से भी बनी होती है, या फिर मेटल हुक्स आती है, तो अलग-अलग साइज में ये अवेलेबल होती है, इन मॉडरन फिशिंग, ह ब्लूइंग, तो मॉडरन जो टेकनिक से उसमें फिशिंग हुक्स जो अवेलेबल है, तो वो अच्छे से मेटल से बनाए गया है, जो की जिससे क्या होता है, वाटर से वो खराब नहीं होती है, गैलवनाइज नहीं होती है, ब्रॉंजिंग नहीं होता है, उसमें कोई तरे टॉर्टोई शेल, वेल, बोन, गोल्ड और सिल्वर प्लेटेड मेटल आर अल्सो यूज़ फॉर प्रिपरेशन ऑफुक्स, तो हुक्स और अलग-अलग कौन से मटेरियल से बनाए जाती है, लाइक मदर ऑफ परल, जिसमें होता है, वो शेल जो होता है उपर का, उससे बना है जाता है, हुक इस कंपोस्ट ऑफ हेड और आए, शेंक, बेंड एंड पॉइंट, तो हुक किस से बनी होती है, हेड, हेड और आए, शेंक, बेंड एंड पॉइंट, तो यह किसे कहते हैं, अब भी हम देखेंगे, यह देखिए यहाँ पर, यह है आए, उसके बादी हाँ यह है शेंक, यह है बेंड, क्योंकि यहां से यह पोर्शन बेंड होता है, और यह है इसका पॉइंट, पॉइंट विद बार्ब्स, यह जो इस तरीके ऐरो दिख रहे हैं, यह क्या है, बार्ब्स है, तो यह अलग-अलग साइज में इस तरीके के आती है, इसमें दो हुक्स है यह single वाले है यहाँ पे यह single है यहाँ पे two hooks है यहाँ पे और three multi hooks है यहाँ पे अलग-अलग तो इस अलग-अलग shape और size में यह आते हैं eye or head serves for fastening the line eye or head जो होता है वहाँ पे हम लोग thread बानते है bend is varies in shape bend अलग-अलग प्रकार के होते है shank is designed to prevent the escape of fish shank जो है इस तरीके से बनाए जाता है कि fish बाहर ना निकल सके point is provided with barbs जो point होता है वहाँ पे barbs होते है hooks may be straight bend or reversed rounded flattened angular double triple और may or may not have barbs तो जो hooks होती है वह कैसी हो सकती है straight भी हो सकती है bend हो सकती है reverse rounded shape में हो सकती है flatten हो सकती है angular हो हो सकती है double हमने देखा double जिसमें hooks होती है triple भी हो सकती है may or may not have barb और ऐसे भी हो सकती है जिसमें barb हो या फिर ना भी हो bait is attached to the hook to attract fish तो bait को hook से attach किया जाता है to attract the fishes generally earthworm, prawn, caterpillar, beetle, small fishes, cockroach, frog, piece of fish used as a bait तो bait जो चारा होता है वो कौन से कौन से प्रकार कर सकता है earthworm हम लोग use कर सकते है prawns यूज़ कर सकते है caterpillars, beetles, small fishes, cockroach, frogs, pieces of fish तो ये सब हम as a bait use कर सकते है live bait is more attractive but not always available hence dead bait is used तो live bait जादा attractive होता है, fishes को जादा attract करता है बट ये हमेशा हम लोग available नहीं होता हमेशा हमको नहीं मिल पाता इसलिए dead bait जो होता है जो मरे हुए insect वगरे होते है caterpillar होते है उनका use किया जाता है या फिर artificial भी जो bait होता है वो use किया जाता है अभी है lines are of two type lines, hand line, long line means fishing जब करते है आपने generally जब fishing करते हुए किसी को देखा होगा तो जो hand line होती है उससे करते है एक एक stick होती है उसको thread लगा होता है और stick वो इंसान के हाथ में होती है और जो thread होता है वो पानी के अंदर डाला हुआ होता है तो उसमें fish क्या होती है अट्रेक होती है उसपे bait लगा जाता है तो fish attract होके उसमें उसका जो mouth है वो उसमें अटक जाता है और फिर fish को catch कर लिया जाता है तो इस तरीके से hand line का use करके fish catching की जाती है तो हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे hand lines this line is very simple one or two hooks are attached to the end of a cotton line तो ये एक बहुती simple तरीका है जिसमें एक या फिर दो hooks attached होते है to the end of cotton line means thread को which is hold in hand तो और जो stick होती है वो hand हाथ में पकड़ी जाती है a long bamboo stick of size 2.5 meter long is also used by some people तो कुछ people direct thread पकड़ते है और कुछ people क्या करते है bamboo stick का use करते है तो वो भी उसकी size होती है 2.5 meter long to the bamboo stick line is tied और उस bamboo stick को क्या लगा जाता है thread line लगाई जाती है in hand line there is only one line with a sinker and snood तो hand line में क्या होती है एक ही line लगाई जाती है उसके साथ sinker और snood होता है several hooks are attached to increase chance of fishing तो hooks ज़्यादा से ज़्यादा लगा सकते है जिससे क्या होता है fish catching के chances बढ़ जाते है तो देखिए इस तरीके के होती है वो hand lines यह जो है यह हमारे book का diagram है यह book में दिया गया diagram है और यह इस तरीके का होता है वो lines तो यह है sneaker और snood हम इस जो धागा होता है उसे हम लोग कहते है यह देखिए snood hook snood ठीक है तो यह देखो इसमें यहाँ पर hook लगाया गया है long line long line with several hooks are used to catch large number of fishes long line क्या होती है जिसमें बहुत ज्यादा hook लगाया जाते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा fish catch कर सके the long line consists of main line with several pendant vertical line तो long line कैसे बनी होती है एक main line होती है जिसमें बहुत सारे lines लगाया होते हैं जो कि pendant की तरह vertical line में लगाया जाते हैं तो इस तरीके के वो दिखते हैं यह देखिए यह है long lines तो यह एक है main line जो होती है और उसके उपर बहुत सारे hooks लगाया जाते हैं तो पानी में डालने के बाद यह इस तरीके से दिखता है तो यह ऐसे लंबी जो line लगाया जाती है उस पे बहुत सारे pendant की तरह hooks लगाया जाती है तो उसमें बहुत सारे fishish catch हम लोग एक समय पर कर सकते हैं long lines generally operated in an area where fishish are present in high concentration तो यह जो method है वो कहाँ पर use की जाती है ऐसे area में जहाँ पर fishish का concentration बहुत साधा होता है these lines are short from a slow moving boat तो यह lines operate कहां से कर है slow moving boat में से यह operate की जाती है lines अभी है use of betted springs betted spring का use कैसे कूता है strong and flexible piece of bamboo pointed at both the end are used as a spring तो जो एक bamboo का एक ऐसा piece लिया जाता है bamboo की stick कैसी ली जाती है जो कि strong भी हो और flexible भी हो और वो दोनों तरप से क्या होती है pointed होती है ठीक है तो वो bet लगाने के लिए वो use किया जाता है two ends of bamboo piece are bend till they nearly meet and adjust within the body of bet तो जो bamboo की stick होती है उसको क्या करते है bend करते है और bend करके जो दोनों उसके end होते है वो pass में लाकर adjust किया जाता है और उसमें bait लगाया जाता है bait means चारा ठीक है कोई insect या फिर frog या meat या फिर fish को लगाया जाता है तो such as cockroach, grossofer, frog, piece of meat etc and then keep in suspended position in water और उसके बाद water में उसे suspended position में डाल दिया जाता है when fish consume the bait two ends of spring separate in the mouth और जैसे ही fish उस bait को consume करती है जैसे ही fish उस bait को खा लेती है वैसे ही वो spring है वो खुल जाता है means जो bamboo का जो हमने piece लगाया था तो वो हमने ऐसे adjust किया था कि वो एक साथ जुड़ जाये दोनों end और जैसे ही fish उस bait को खाती है तो वो separate हो जाते है और वो खुल जाता है spring और उसके fish के mouth में वो इस तरह के से खुलता है कि fish उसे फिर निकाल नहीं पाती springs are used to catch carnivorous fish such as mooral तो mooral fish जो है carnivorous fish ऐसे fish के लिए ये use किया जाता है उसके बाद है fish screens screens are made from bamboo sticks screen किससे बनाई जाती है bamboo sticks से बनाई जाती है means ये trap होता है एक तरह का तो bamboo को use करके यहाँ पे एक screen की तरह बनाया जाता है size of screen और छाची is 10 meter in length and 1 to 1.5 meter in width तो size कैसा होता है screen का 10 meter की length होती है और 1 to 1.5 meter की width होती है screen are set in shallow area at the time of high flood तो जैसे ही पानी जादा बहने लगता है उस time पे पहले ही इसे set कर दिया जाता है इसे area में जहाँ पे पानी बहे कर आता है when flood water receipts fishes left behind in muddy area are collected तो जैसे ही flood water आता है तो उसके साथ जो fishes आती है वो वही पे बांबू से अटक जाती है और पानी जो है वो बांबू screen से बाहर निकल जाता है तो fish वहाँ पे collect हो जाती है muddy area में तो carp, catfish, moorail are caused by using screen तो ऐसी जो fishes होती है carps, catfish, moorail से इन्हें catch करने के लिए screen का use किया जाता है next is fish traps and pots traps and pots are used to catch fishes a basket trap consists of two dome shape hemispherical basket traps and pots use किये जाते हैं fish catch करने के लिए तो ये bamboo से ही बने होते है basket trap consists of two dome shape hemispherical baskets hemispherical baskets होती है तो उसको जोड करके dome shape की basket बनाई जाती है the opening of this is guarded by flexible recurve bamboo stick तो opening में अंदर की तरफ bamboo stick लगाई जाती है जो कि अंदर की तरफ होती है a suitable bait is kept to attract fishes और उसके अंदर bait रग दिया जाता है ताकि fishes उससे attract हो fish enters in the trap but unable to get out due to the recurved stick तो fish उसमें enter तो कर लेती है उस trap में बट वो बाहर नहीं निकल पाती है क्योंकि वो जो bamboo stick होती है वो अंदर की तरफ होती है ठीक है तो रीक of sticks लगाने के वज़े से वो जो fishes है वो उस trap से बाहर नहीं निकल पाती है इसके कारण हम लोग क्या कर सकते है fishes catch कर पाते है इस तरीके की होती है वो bamboo baskets यह देखिए इस तरीके का trap बना जाता है दो hemispherical baskets यहाँ पर लगाई जाते है और यह recurved मिस अंदर की तरफ यह जो bamboo की sticks है वो खुलती है means fish enter कर पाती है बट बाहर निकलने में उन्हें तकलिफ होती है इसके वज़े से यह trap में कैद हो जाती है fishes तो यह है pot उसके बाद है conical basket net और इस तरीके का हो होता है देखो यह मैंने पीक यहाँ पर डाली है तो यह bamboo की basket होती है तो यह अंदर की तरफ इसमें भी देखो अंदर की तरफ यह bamboo sticks लगी है तो fish enter कर लेती है बढ़ वो बाहर नहीं आ पाती है तो इस तरीके के traps बनाये जाते हैं fish catch करने के लिए और भी बहुत सारे traps है जो हम लोग अगले slide में पढ़ने वाले है Thank you students